नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Infinix Hot 10 Play vs Samsung Galaxy M01s का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो 10 Play में 6.76 इंच जबकि Galaxy M01s में 6.18 इंच की लेंथ मिलती है, जो कि 10 Play से कम है। विड्थ की बात करें तो 10 Play में 3.07 इंच जबकि Galaxy M01s में 2.98 इंच की विड्थ मिलती है, जो कि 10 Play से कम है। बात करें थिकनेस की तो 10 Play में 0.35 इंच जबकि Galaxy M01s में 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो 10 Play में 207 ग्राम्स जबकि Galaxy M01s में 168 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो 10 Play में IPS LCD जबकि Galaxy M01s में TFT LCD की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो 10 Play में 20.5:9 जबकि Galaxy M01s में 19:9 मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो 10 Play में 6.82 इंचेस जबकि Galaxy M01s में 6.2 इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन 10 Play में 720 by 1640 और Galaxy M01s में 720 by 1520 मिलता है। Screen to body ratio 10 Play में 82.66% जबकि Galaxy M01s में 80.27% मिलता है। बात करें PPI density की तो 10 Play में 263 पिक्सेल प्रति इंच जबकि Galaxy M01s में 271 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो 10 Play में 3 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा, सेकंड कैमरा और आखिर में AI lens देखने को मिलता है। और Galaxy M01s की बात करें तो इसमें 2 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो दोनों फ़ोन में 7 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो 10 Play में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि 5 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। और Galaxy M01s में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें 4 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं।
आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले CPU, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU दोनों फ़ोन में सेम ही पावर GE8320 देखने को मिलता है। चिपसेट की बात करें तो 10 Play में MediaTek Helio G35 और Galaxy M01s में MediaTek Helio P22 मिलता है। बात करें रैम की तो 10 Play में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 3 GB 4 GB की रैम मिलती है, जबकि Galaxy M01s में एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 3 GB RAM मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो 10 Play में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 32 GB 64 GB की स्टोरेज मिलती है, जबकि Galaxy M01s में एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 32 GB storage मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो 10 Play में अप टू 256 GB जबकि Galaxy M01s में अप टू 512 GB है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो 10 Play में Android V10 Q जबकि Galaxy M01s में Android V9.0 Pie देखने को मिलती है। बैटरी 10 Play में 6000 mAh जबकि Galaxy M01s में 4000 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो 10 Play में 3 कलर्स जबकि Galaxy M01s में 2 कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो 10 Play में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जिसमें कि 3 GB RAM 32 GB storage के साथ 8299 रुपीस, 4 GB RAM 64 GB storage के साथ 8499 रुपीस में मिलता है। और बात करें Galaxy M01s की तो उसमें एक ही वेरिएंट मिलता है, जो कि 3 GB RAM 32 GB storage के साथ 8999 रुपीस में मिलता है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Infinix Hot 10 Play में 3 फ़ायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Samsung Galaxy M01s की तो उसमें 4 फ़ायदे और 0 नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है, मेन कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है। परफॉर्मेंस में Galaxy M01s आगे है।
दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Xiaomi Poco M2 Pro है, दूसरा Xiaomi Redmi 9 Prime है, तीसरा OPPO A53 2020 है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Nokia 3.4 है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।